नमस्ते, मैं हूं विक्रम और मेरे Green globes gardening channel पर आपका स्वागत है। यहाँ पे आप जो Flowering plant देख रहे हैं इसका नाम है Euphorbia mili. मैं आज इस वीडियो में Euphorbia mili के बारे में डिटेल्स में बात करूंगा। Euphorbia mili Madagascar के मूल निवासी Euphorbiaceae परिवार की पौधे, जिसे आमतौर पर कांटों का ताज कहा जाता है। Euphorbia mili से साल भर फ्लावर्स पाने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। आप गार्डनिंग के बारे में कोई भी जानकारी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। सबसे पहले आपको Euphorbia mili की हेल्दी प्लांट और कुछ पॉट की ज़रूरत है। मैं इस प्लांट को कटिंग से तैयार किया है। नर्सरी में भी ये प्लांट आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। जो बिगिनर्स है या नए नए गार्डन शुरू करना चाहते हैं उसके लिए ये प्लांट सबसे बेहतर रहेगा, क्योंकि इस प्लांट के मरने की चांस भी बहुत कम है और इस प्लांट की केयर भी ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस प्लांट को ग्रो करने के लिए 6 से 12 इंच का साइज का जो पॉट है उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। पॉट के नीचे जो ड्रेनेज होल है वो मिट्टी से बंद ना हो जाए, इसीलिए ड्रेनेज होल के ऊपर कुछ टूटे हुए पॉट के टुकड़े को सेट करना है। इसके बदले में आप पॉट के निचले हिस्से में बड़े साइज का सैंड का इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा करने से एक्स्ट्रा वाटर ड्रेनेज होल से अच्छे से निकल जाएगा। इस प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग पाने के लिए आपको अच्छे से सॉइल मिक्सचर तैयार करना होगा। इस प्लांट को ग्रो करने के लिए आप 30% garden soil के साथ 30% Compost और 30% River sand का इस्तेमाल करें और उसके साथ हर एक पॉट के लिए 2 चम्मच Mustard cake powder और 2 चम्मच बोन मिल का इस्तेमाल करें। आप soil preparation के बारे में और भी डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में उसकी वीडियो है, आप जाकर देख सकते हैं। आप चाहे तो soil preparation के वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर भी देख सकते हैं। अब इस प्लांट को थोड़ा सावधानी के साथ प्लास्टिक ग्रो बैग से निकालें। जब भी आप कोई भी प्लांट को प्लास्टिक ग्रो बैग या पॉट से निकालें तब आपको थोड़ा सावधानी रखना है। आप चाहे तो इस प्लांट की कटिंग से अपने घर में ही नए प्लांट तैयार कर सकते हैं। आप कटिंग को ग्रो करने के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो मेरे को कमेंट करिए। इसको लगाने के बाद आज 2 महीने का समय पूरे हो चुके हैं। मैं इस प्लांट को प्लांटिंग करने के बाद अभी तक कोई भी फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल नहीं किया है। फिर भी आप इस प्लांट का ग्रोथ देखिए, कितना बढ़िया तरीके से ग्रो हुए हैं। Euphorbia mili को ग्रो करना बहुत आसान है। आपके घर में पहले से ही Euphorbia mili के प्लांट है और उसमें फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं तो मेरे दिए हुए वीडियो के अंत में जो टिप्स हैं वो ज़रूर फॉलो करें।
Result after 4 month. 4 महीने के बाद आप देखिए सारे प्लांट में फ्लावर्स आ चुके हैं। आप इस प्लांट में हर समय फ्लावर्स पाना चाहते हैं तो आपको इस प्लांट में एक फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करना है। इस प्लांट में ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर्स पाने के लिए आपको हर 15 दिन बाद इस लिक्विड का इस्तेमाल करना है। इस लिक्विड को तैयार करने के लिए आप 200 ग्राम मस्टर्ड केक को 2 लीटर पानी में 2 दिन तक भिगा के रखें और 2 दिन बाद उसमें और 1 लीटर पानी ऐड करके आप प्लांट में डाल सकते हैं। इस वीडियो से आपको फ़ायदे मिले तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए।